जाद दिन सत्गुरू बेंटिया सोदन लेखे जान बाकी समय विर्थ गया बेना गुरू के ज्ञान तो पुनातमाओ जिस दिन आपका अध्धात्मिक जनम होता है वो आपका वास्तविक जनम है इस प्रिथ्वी मनलब आगुन की अमाउस्या 17 फरवरी 1988 को इस दास को उपदेज मिला इस दास का अध्धात्मिक जनम हुआ तो कहते हैं गुरू मेर करे तो काग से हंस बना दे उन्होंने अपनी मेहर से इस दास को कव्वे को हंस बनाया और कहा के आज के बाद तू उपदेश दिया करेगा वो तो अंत्रिया मीथे समझगे के चिंता ना करना तेरे साथ रहूँगा तेरे साथ मेरा आशिरवाद सदा बना रहेगा और फिर कहा के विश्वे में तेरे समान संत नहीं होगा नौकरी त्याग दी, एक ही काम हो सकता था या तो परमात्मा का आदेश पालन हो सकता है या फिर वो दूसरी नौकरी हो सकती थी दिरे दिरे प्रमात्मा की दया हुई प्रमेश्वर ने आशिरवाद दिया गुरुदेव ने उक्देश दिया नाम देने का आदेश दे दिया दिख्षा देने का दास ये सर्विस करता था सर्विस के दोरान ही सहचरडे संडे को सत्संग करने लगा में इस दास को नामदान करने का आदेश हुआ फिर देखा वर्कलोड बहुत हो गया रजा दाता की बहुत भगत होने लगे सत्संग बहुत बढ़ गे दास सर्विस करता था जुनियर इंजिनियर सीविल अरियाना स्टेट की नौकली ट्याग दी एक ही काम हो सके था या तो परमातमा का आदेश पालन हो सकता है या फिर वो दूसरी नौकली सकती थी तो उसमें नौकली ट्यागने से पहले मन में बहुत विकलब संकलब उठे बच्चों का क्या होगा कहीं भूखे ना मर जाएं फिर परमातमा प्रेड ना देता के जी कल तेरी मर्चू हो जाती है तो क्या ठेके दारी लिए बैठा है इनका पालन परमातमा ही करेगा इस तरह की बहुत सी उतार चड़ाओं के बाद फिर परमातमा ने दया बक्सी या सेवा दे दी मजदूरी दे जिस दास को उसके बच्चों को जगाने की उन धनियों को जगाने की दास को एक कुट्टे की ड्यूटी मिली बहुकने की आप सभी धनी हो आप इसले पुनकरमी परानी हो आपको जगाना इसलिए उसे कह कि आपके चोरी हो रही है आपकी अनमोल जीवन ना सूरा है जो जाग जाता है कुटे के भूंकने से आवाज सुनकर वो अपना धन बचा लेता है और जो उस समें भी गफलत कर जाता है सोता रहता है तो सुबह देखता है तो उसका बहुत लॉस हो चुका होता है तो पनात्मों ये वो सुब दिन है ये सुब आउसर है जिसके उपलक्स में ये पांच दिवस्य समागम किया गया हागुन की अमाउस्या सत्रा फरवरी उननी सो अठासी को इस दास को उपदेज मिला इस दास का अध्यात्मिक जनम हुआ उस दिन के बाद एक नए जीवन की सरवात हुई आत्मा मन्यारी उमंग हुई दिन रात बगती मालकी वानी सत्गुर का संग करने लगा सनुनी सो चुरानुमे में दास ने कभी ये सोचा नहीं था सोपन में कि मुझे कोई ऐसा जिम्मेवारी की पोस्ट मिलेगी दास को ये नौकरी मिलेगी या मजदूरी मिलेगी कभी भी नी सोचा था दास क्या करता था अपने आज पास के संबंदी स्मित्रों को वैसे जो भी संपरक में आता था प्रमात्मा का ग्यान सुनाता था उनको त्यार करके अपने गुर्देव से उपदेश दिलाता था सन 1994 के अंदर गुर्देव ने मैं कुछ भक्तों को नाम दिलाने लेकर गया था ऐसे बैठे थे बरंडे में सामने सैकड़ों भक्त विद्वान थी उसमें मेरे पुझे गुर्देव जी की आयू लगबग 156 वरस की हो चुकी थी और इतना सुंदर स्टेरा था लाल सरीर था एक सो चार वरस की आयू में उनका तेरा देखने योगे था वरस दवस्य होगे थी और एकदम कहा के राम पालिद्रा मैं बहुत पीछे बैठा था दास की हिमत नहीं होती थी उनके सामने क्यों डर लगता था कि सत्गुर के दरबार में मेरी थरतर काँ पैदे और ना जाने किसी बात पर मारा तूट नजावे ने कोई ऐसी गतीविदी ना हो जा जिससे गुरू जी शुब्ध हो जा इसलिए दास बहुत डर कर रहता था नाम देने वाले आगे बैठे थे दास बहुत पीछे बैठा था और भी बहुत से नाम लेने वाले दिखसा लेने वाले आई हुए थे और दास भी पान सातों को लेगर करा था वो भी उन्हें में विराजमान थे मुझे पुर्कारा में आगे चला गया बैठ जा और कहा कि आज के बाद तू उपदेश दिया करेगा और वहां उपस्तिस सेंकड़ों तो उपदेश लेने वाले थे और भी बहुत उनके पुराने सेस भी थे सबसे बोल दिया कि आज के बाद मैं किसी का गुरू नहीं और ये सब के गुरू हैं इन से दिखसा लो मैं एकदम गबरा गया कती पसिन्ने आगे दासक है और वो तो अंतरियामी थे मैं इस चीज से डर गया कि इतने जिम्मेवारी की चीज कदे दाद्या न करीना प्रदादों न करीनी कि तो देखा नहीं अनुभाव नहीं ऐसा वो तो अंतरियामी थे समझगे कि चिन्ता ना करना तेरे साथ रहूँगा तेरे साथ मेरा आशिरवाद सदा बना रहेगा और फिर कहा कि विश्वे में तेरे समान संत नहीं होगा ये सब अप पुन्यात्मों उसमें दास अपने को बगत भी पूरा नहीं मनने था और उन्होंने इतनी बनाशिरवाद दे जिया कि तेरे समान विश्वे में कोई संत नहीं होगा तो कहते हैं गुरु मेर करे तो काग से हंस बना दे उन्होंने अपनी मेर से इस दास को कव्वे को हंस बनाया अपने ही आशिरवाद से संत बनाया उसमें हमारी बाल बुदी थी ये बात समझ में नहीं आई कि मेरे जैसा एक तुछ पराणी और विश्वे में मेरे समान कोई संतना होगा ये बात गले नहीं उतर रही थी लेकिन गुरू की जो वचन है वो उसमें दोस भी दिखाई नहीं देवा था जैसे कोई छोटा बालक होता है और उसको कोई कहता है कि बेटा वो पैन लिया वो जैसे पैन रखा होता है ये पैन रखा हो और वो बच्चा उठा लेता है वो पूछता है डैडी ये क्या है पिता जी ये क्या है पिता जी कहता है बेटा पैन है वो कहता है के पैन है है पैन है है और इस बात को कहते कहते उसको रखके वो और खेल लग जाता है कहने का बाव यह है कि उसको नहीं तो यह आविस्वास है कि पिता जी जो कह रहा है वो गलत होगा लेकिन उसकी बुधी इतनी बाल है कि इसको समझ नहीं पार, यह पैन है, वो ऐसे उसको छोड़ कर चला जाता है, तो इस दास की अब वो एंस थी थी, उन्होंने कहा कि तेरे बराबर विश्वय में कोई संत नहीं होगा, तो उसमें दास एंएं सथी थी में था, और वो जो कह रहे थो तो पैन था ही, तो अब इस बात का कुछ आइसास हो रहा है, क्योंकि इन अन्य संतों, रिशियों के जो अनुभाव देखे दास ने, इनको पास तक खक भी को नहीं एक जातम ग्यान का, तो हम इस योग्या नहीं थे गुरू जी के आशिरवाद से होगे, योग्यान दो गया, बुद्बुद्धी खुली, और इन महरिशियों की अंदर इनके धाक के देख्या, इनके खुले वो बोरे दिन पर आईएसाई मारक ला रहा है, गोबर बर रहा खाता है इने सब ने, किसी के पास बोक्स मारक नहीं, सब की दुरुगती हुई, पिछले तियास बताओं, हमारे गरंत कहती हैं कुछ, यह हमें बता रहे थी उसके विप्रित, तो यह संत नहीं थे, आद आपके समक्स है क्योंकि बुद्धीमान समाज है, तो पुन्यात्माओ, जिस दिन आपका अध्यात्मिक जनम होता है, वो आपका वास्तविक जनम है, इस प्रत्वी मनलब है, शरीर के जनम तो असंखु हो लिए, जनम तो वो भी है क्योंकि शरीर सटार्ट हुआ, और अब आत्मा का जनम समझो, अध्यात्मिक जनम उसका उस दिन है, जिस दिन सत्गुरु मिल गए जा दिन सत्गुरु बेंटिया, सो दिन लेखे जान, बाकी समय विर्थ गया, बिना गुरु के ग्यान, के यही समय हमारा उस दिन से लेखे लगा, जीवन जिस दिन से पूर्ण संत मिले, नकली गुरुओं से उपदेश लिया हुआ विर्थ है हुआ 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 है खरत्फंग एंड़े हुआ है बीकारीरे अनली थे ले गुरुआ जिस दिन से दित Пषत व शीवने का क theor आवếu एगार हिव भूरुआ जैना जैस विर्थ तो सकतित खवतारा गेउने की शीवने की टार सिर दित हुआ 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 है झाल है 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 है